बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स एंड फैमिली। आज हम बहुत ही मज़े की क्विक सी मैदे की barfi बना रहे हैं जो कि बहुत ही टेस्टी बनती है। मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करना ना भूलिएगा। तो यहाँ पे मैंने Desi घी ले लिया है 1 cup के करीब, तो Desi ghee से बड़ा अच्छा टेस्ट आएगा। इसके अलावा maida लिया है जी 1 cup. फिर यहाँ पे मैंने powdered चीनी ले ली है थ्री बाय फोर्थ कप, और यहाँ पे milk powder है 3 tbsp और खोपरा है 2 tbsp. आसान से ingredients हैं, हर घर में अवेलेबल होते हैं। तो सिर्फ करना ये है कि ये जो फ्राइंग पैन है इसको आप पहले गर्म कर लीजिए। इसमें जब Desi ghee डालेंगे तो ये अच्छा सा मेल्ट हो जाएगा। फिर इसमें आपने करना है maida ऐड। जब maida ऐड करेंगे तो आंच बिल्कुल हल्की सी रखिएगा ताकि ये maida जो है ये जले नहीं। तो जब इसको मिक्स करेंगे तो इस तरह से इसकी शुरू में तो आपको लगेगा कि ओहो ये क्या हो गया, गुठलियाँ बन गई, लेकिन डोंट वरी, मिक्स करते जाएं तो सब मिक्स हो जाएगा। तो इसको बस इस तरह मिक्स होने के बाद 3 से 4 मिनट पकाएं। जब इस तरह से बबल्स आने लगें और अच्छी सी खुशबू आने लगे, इसका मतलब है रेडी है, तो चूल्हा बंद कर दें। बस इसके बाद कोई काम है ही नहीं। एक अच्छा सा बोल लीजिए और उसमें ये सारा का सारा मिक्सचर ट्रांसफ़र कर दीजिए और इसको 5 मिनट ठंडा होने के लिए रहने दें, क्योंकि इस टाइम ये काफ़ी गर्म है तो इसमें जो भी आप चीज़ डालेंगे तो वो हो सकता है कि ख़राब ना हो जाए। तो इसलिए मैंने 5 मिनट सिर्फ इसको ठंडा किया है और उसके बाद मैंने इसमें पिसी हुई चीनी डाली है। पिसी हुई चीनी ना हो तो पीस लें, कोई <laughs> मसला नहीं है। तो पिसी हुई चीनी डालने के बाद मैंने इसमें milk powder भी डाल दिया है और साथ ही साथ खोपरा जो रह गया था वो भी डाल दिया है। बस सारी चीज़ें डालने के बाद आपने इसको मिक्स ही करना है। इतनी इजी barfi आपने कभी नहीं बनाई होगी। ये वो वाली barfi है जब आपको क्रेविंग्स आती है ना कुछ मीठा खाने की, कुछ यू नो मिठाई शॉप से कुछ खाने की, तो ये वो वाली barfi है जो आप इजीली बना सकते हैं। तो इसको मैंने इस तरह से 2 से 3 मिनट मिक्स किया है। इसकी काफ़ी अच्छी सी कंसिस्टेंसी आ गई है। तो इसको मैं जो है वो एक प्लास्टिक के टब में ट्रांसफ़र कर रही हूँ। आप चाहे स्क्वायर लें चाहे रेक्टेंगल टब लें, कुछ भी आपके पास हो, बस उसका ढक्कन होना चाहिए। तो बस इसको इस तरह से बीच में कर देना है फ्लैट। ना हो तो आप इस तरह से इसको एक दो पटके दें नीचे तो ये खुद ही सारी फ्लैट हो जाएगी। तो उसके बाद इसको ढक्कन को बंद करें और कुछ घंटों के लिए आप फ्रिज में रख सकते हैं, लेकिन अगर आपने जल्दी खानी है तो फ्रीज़र में रख दीजिए, आधे घंटे में बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये देखें मैंने भी फ्रीज़र वाला काम <laughs> किया है तो ये बिल्कुल रेडी है। इसको अगर आप रूम टेम्परेचर पे थोड़ी देर छोड़ेंगे तो ये बहुत ही अच्छी सॉफ्ट सी रेडी हो जाएगी। तो बस इसको आराम से आप इस तरह से काट लीजिए, जिस तरह से आपको जो शेप्स पसंद हैं उस तरह से काट लीजिए। अगर आपको इसमें बादाम पिस्ते चाहिए तो वो भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
तो ये मैंने इस तरह से सारी की सारी काट ली है और इसको आप किसी अच्छी सी प्लेट में जैसे भी डेकोरेट कीजिए और मज़े से इंजॉय कीजिए। ये इतनी इंस्टेंट किस्म की बर्फ़ी है कि आप हैरान रह जाएंगे और इतने मज़े की बनेगी कि आपको यकीन नहीं आएगा कि आपने इसमें इसको बेसिक से ingredients के साथ बनाया है। तो अगर मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, SUBSCRIBE कर दीजिएगा मेरे चैनल को और शेयर भी कीजिएगा अपनी फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। और मैं मिलूँगी अपनी नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।